bollywood एक्ट्रेस और सांसद कंगना रनौत किसी भी मुद्दे पर अपनी बात रखने से पीछे नहीं हटती हैं। वह इंडस्ट्री की उन चुनिंदा अभिनेत्रियों में से हैं जो फिल्मी दुनिया के पीछे का सच निडर होकर सबके सामने कहती हैं। अब कंगना बीजेपी में शामिल हो चुकी हैं, वह मंडी से सांसद हैं, लेकिन राजनीति में आने के बाद भी उन्होंने बॉलीवुड की कुरीतियों के बारे में बात करना बंद नहीं किया है। दरअसल कंगना रनौत हमेशा कुछ ना कुछ ऐसा कह देती हैं जिससे वह हमेशा चर्चा में बनी रहती हैं। वहीं अभी हाल ही में अभिनेत्री ने एक बार फिर से ऐसा कुछ कह दिया है कि सभी सुनकर हैरान हो गए हैं। दरअसल आपको बता दें कि इस समय हेमा कमेटी रिपोर्ट को लेकर मलयालम इंडस्ट्री में भी काफी ज्यादा नए नए खुलासे देखने को मिल रहे हैं। लेकिन अब इसी बीच कंगना रनौत का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर Viral हो रहा है। कंगना रनौत के इस वीडियो को देखने के बाद हर कोई काफी ज्यादा हैरान होता हुआ नजर आ रहा है। एक मीडिया संस्थान से बात करते हुए कंगना रनौत ने कुछ ऐसा कह दिया जिसे सुन सभी के होश उड़ गए। दरअसल आपको बता दें, अभिनेत्री ने कहा कि आपको पता है कि यह हीरो महिलाओं का किस तरीके से शोषण करते हैं। वह लोग पहले तो उनको डिनर पर बुलाते हैं और मैसेज करते हैं, कहते हैं कि मेरे घर आओ।
आपको पता है कि ये जो हीरो लोग होते हैं, ये महिलाओं को कितना शोषण करते हैं, आपको पता है? डिनर पे बुलाना, मैसेज करना, घर पे आ धमकना, आपको पता है ये सब?
कोलकाता में हुए दुष्कर्म को ही देख लो, मुझे खुद इन सब चीजों को लेकर कितनी ज्यादा धमकियां मिली हैं।
चाहे वो कलकत्ता में रेप केस हो, चाहे मुझे खुलेआम रेप करने की धमकियां।
कंगना रनौत आगे बताती हैं कि हमको पता है कि हम महिलाओं की इज्जत नहीं करते हैं।
हम जानते हैं कि हम महिलाओं की इज्जत नहीं करते हैं
और FilmIndustry इससे पीछे नहीं है।
और FilmIndustry भी कोई डिफरेंट नहीं है।
अगर कॉलेज में लड़के लड़कियों पर कमेंट किया करते हैं तो फिल्मों में भी दिखने वाले हीरो इससे किसी भी तरह से कम नहीं है।
आज कॉलेज में दो चार लड़के खड़े होते हैं और महिलाएं जाती है तो वो उनकी बॉडी को लेकर, उनके पार्ट्स को लेकर कमेंट करते ही हैं और फिल्म हीरो भी डिफरेंट बिल्कुल नहीं है, वो भी वैसे ही हैं।
इतना ही नहीं, कंगना रनौत ने दिवंगत कोरियोग्राफर सरोज खान के स्टेटमेंट का उदाहरण देते हुए कहा कि महिला की इंडस्ट्री में इस तरह की हालात है। दरअसल सरोज खान ने कास्टिंग काउच को लेकर कहा था कि हर लड़की के ऊपर कोई ना कोई हाथ साफ करने की कोशिश जरूर करता है। सरोज खान ने आगे यह भी कहा कि लोग FilmIndustry के पीछे आखिर क्यों पड़े हुए हैं और सरकार के लोग भी तो करते हैं, लेकिन अगर FilmIndustry दुष्कर्म करती है तो रोटी भी तो वही देती है।
तो उन्होंने कहा था कोट अनकोट कि रेप तो करते हैं लेकिन रोटी भी देते हैं।
इस बात को लेकर कंगना ने काफी आपत्ति जताई। तो इस तरह कंगना रनौत ने कहा कि हकीकत की दुनिया जैसा ही बिल्कुल फिल्मी दुनिया भी है। फिल्मी दुनिया में भी हीरो हीरोइनों को बिल्कुल वैसा ही ट्रीट करते हैं जैसा कि हकीकत में लड़कियों के साथ व्यवहार होता है। अब इसी के साथ आपको हम ये भी बता दें कि अभिनेत्री की फ़िल्म इमरजेंसी अभी तक रिलीज़ नहीं हुई है। यह फ़िल्म विवादों से घिरी पड़ी है। इस फ़िल्म को रिलीज़ नहीं करने के लिए सिख समुदाय पीछे पड़ा हुआ है। तो वहीं इस फ़िल्म को लेकर विवाद इस कदर बढ़ गया है कि यह मामला अब अदालत में जा पहुँचा है। बहरहाल अब इसी के साथ आपको हम ये भी बताते चले कि बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो इस फ़िल्म को देखने के लिए बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, तो वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस फ़िल्म को रिलीज़ नहीं होने देना चाहते हैं। अब देखना होगा कि अभिनेत्री का ये फ़िल्म कब रिलीज़ होता है।